यहां पर आप high density plastic recycling plant देखने जा रहे हैं और यह किस तरह से work करता है क्या किसके components होते हैं वो मैं बताने जा रहा है इस मशीन को हम simply RP plant भी बोलते हैं recycling plant और यहां पर जो heat generate की जा रहे है वो लकडी को जला के generate की जा रहे है तो जब इसको जलाते हैं तो थोड़ा धुआ निकलता है जो कि pollution का एक कारण होता है अब जो machines आते हैं basically उसमें heaters लगे हुए आते हैं इस तरह का setup कम आता है क्योंकि यह pollution है और यह unhygienic भी है अब इसके components देखते हैं किस तरह से power का transmission होता है वो मैं आपको बता रहा हूं सबसे बहुत मोटर लगा हुआ है तो यह 45 hp का motor है इस से फिर आप यह bell drive के थ्रू पुली चल रहा है पुली से फ box लगा हुआ है वो speed का reduction कर रहा है फिर यह housing है और housing के बाद यह आप जो देखेंगे hopper लगा हुआ है इस hopper में basically जो based plastic का उसको डाला जाता है और फिर वो melt होगे उसको recycle किया जाता है तो process आप आगे वीडियो में देखने जा रहा है कि देखिए किस तरह से इसमें डाला ज इसको recycle किया जाता है आर्पी प्लांट को यह आप component देख सकते हैं हाउजिंग है hopper और यह आपका screw barrel है नीचे है कि देख सकते हैं आप इसक्रू इसक्रू बेसी के लिए एक पोर्शन होता है जिसको फर थ्रेडिंग होती है तो यहां पर इसक्रू से क्या होता है material डालते है और यह इसक्रू क्या करता है भूमने की वेज़से इस material को आगे की तरफ ले जाता है और आगे आप देखेंगे हीट हो रहा है तो हीट की वैसे material क्या होता है melt होता है पिगलता है यह जनरली हीट जनरेट करने के लिए आप हीटर बगरा इसक्रू पर लगा देते हैं लेकिन अभी कुछ जगह यह इस तरह का भी यूज करते हैं अभी यह आप देख सकते हैं यह फरने साइक तरह से जहां को डेमपर भी बोल सकते हैं जिससे आप एयर की सप्लाई को कम ज्यादा कर सकते हैं जब ज्यादा एयर की जरुवत होगी तो आप इसको इसको इस तरह से आदा कोई के रखते हैं यूनिफॉर्म रेट पे यहां पे हीट नेट हो रही है और इसके बाद जो प्लास्टिकी रिसाइकल होके आता है यह बैसिकली चंक की फॉर्म निकलता है उसको कट करके छोड़े पीस में चोड़े-चोड़े चंक पना जाते हैं और उसके बाद जो मोल्डिंग होती है वहां पर यूज होता है यह है तो इसके कैंस बगरा जो बन अब देखे इसको किस तरह से निकालते हैं उससारा सेड़ में देखाने जा रहा हूं आपको यहां पर यह सबसे लास्ट में स्क्रीन चेंजर लगा होता है और स्क्रीन चेंजर को खोल के आप इसमें पूरा चंक निकलता है और फिर इसको कट करता है यह जो आप देख रहे पूरा यह कहलाता है, screen changer वाला portion और यहाँ पर यह screen changer हाइडॉलिक भी होते हैं और simple इस तरह manual होते हैं हाँ से इसको आप खोल सकते हैं बिलीवत लगाके और इसमें जो filter होता है जो आपकी छलने टाइप के होती है इसको बार बार cleaning करना पड़ता है क्योंकि इससे आपका जो प्लास्टिक हो चिपक जाता है तो उसके जो होल्स होते हैं वो ब्लॉक हो जाते हैं तो चेंड करना पड़ता है आपको कि देखिए बहुत सारा दूहा जाने ही टो रहा है इसमें कि यह देख सकते हैं यही आपका प्लास्टिक है यह जब ठंडा होगा तो चंक बन जाएगा फर इसको छोड़ियों पीस में काटके और बोरे होते हैं इसमें बरके जिस भी पार्टी का मटील होता है उसको बेग दिया जाता है कि यही देख सकते हैं जाता है